नमस्ते बच्चों, स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है, आप सभी का अभिनंदन है ई विद्या चैनल नंबर 10 पर और हमारे YouTube channel NCERT official पर, और मैं हूं आपके साथ आज कुसुम प्रसाद। तो बच्चों, स्टूडेंट्स, जो भी आप हमें देख रहे हैं, आप हमारा लाइव इंटरेक्टिव सेशन देख रहे हैं जिसमें आज हम बात करेंगे हिंदी सब्जेक्ट की क्लास टेंथ के विद्यार्थियों के लिए। और आज का शीर्षक है टोपी शुक्ला राही मासूम रज़ा। तो इसके बारे में विस्तार से बताने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारी आज की expert Mrs Apala Bhargavi ma'am. Apala ma'am, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार नमस्कार नमस्कार।
नमस्कार। मैम है practising teacher and consultant of Hindi. तो मैम बताएंगी इसके बारे में विस्तार से, टोपी शुक्ला कौन क्या है, इसके बारे इसके में क्या कुछ है और जो इसके लेखक है राही मासूम रज़ा, उनके बारे में भी बताएंगी। लेकिन इससे पहले कि आज का हम सत्र शुरू करें, हम बता देते हैं हमारे विभिन्न माध्यम कौन-कौन से हैं, किस तरह से आप अपने feedback दे सकते हैं और किस तरह से इस सत्र से जुड़ सकते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारे नंबर पे वो है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ पर। आपके टेलीविज़न स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, आप इसे नोट डाउन कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class ten at the rate C I E T dot N I C dot I N. और एक और ज़रिया, एक और माध्यम हम तक पहुंचने का, वो है हमारा YouTube channel N C R T official. इसके लाइव चैट में जाकर आप अपने मैसेजेस, अपने सुझाव, अपने feedback या कोई सुझाव देना चाहते हैं, कोई समस्या है, कुछ पूछना चाहते हैं आप, तो ज़रूर संपर्क करें और सीधे इस सत्र से जुड़ें। तो अब हम रुख करते हैं हमारी एक्सपर्ट अपाला मैम की तरफ। मैम, सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि जो इसके लेखक है राही मासूम रज़ा, वो कौन है, उनके बारे में कुछ बताइए हमारे स्टूडेंट्स को।
हम्म।
मैम।
जैसे रा, राही मासूम रज़ा, इनका जन्म गाजीपुर उत्तर प्रदेश में हुआ एक सितंबर को 1927। इनके बारे में इनकी शिक्षा जो हुई, चूँकि वो गाजीपुर के थे तो प्रारंभिक शिक्षा उनके गांव के ही आसपास हुई, जो उनका छोटा शहर होगा वहाँ हुई। पढ़ने के लिए आगे की पूरी शिक्षा करने के लिए, शिक्षा को आगे बढ़ाने के लिए, उच्च शिक्षा के लिए वो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय आ जाते हैं और वहाँ आकर के उन्होंने वहीं से उन्होंने पीएचडी की भी उपाधि हासिल की और आगे जाकर वहीं उन्होंने दो वर्ष उर्दू विभाग में अध्यापन का कार्य भी किया। एक तो उनके बारे में ये हम शिक्षा और उनका जो कार्य था उसके बारे में जानें। दूसरा, इनका परि, इनके बारे में विशेष रूप से हम ये जान सकते हैं कि आ, इनको, इनकी लेखनी के लिए तो हम जानते ही हैं, उर्दू और हिंदी के ये प्रसिद्ध लेखक रहे। इन्होंने उपन्यास लिखे, कहानियां लिखी। इन सब के अतिरिक्त जो इनका जो लेखन है, जिसके लिए ये बहुत परिचित हुए, मतलब विख्यात हुए, सुविख्यात हुए, वो था इनका मुंबई फिल्म जगत, यानी बॉलीवुड के लिए इन्होंने पटकथाएं लिखी, कहानियां का धारावाहिक ऐसे कई आए, और सबसे प्रसिद्ध था महाभारत, जिसकी चर्चा हम कई बार आप घरों में सुनते होंगे, माता-पिता बोलते होंगे, अरे हमारे समय का जो महाभारत था आज के महाभारत से बिल्कुल अलग। अब आप सोच सकते हैं कि वो ये व्यक्ति महाभारत की कथा, जिसके बाद एक चलन हो गया हमारे समाज में कि आप भाई को कहे भ्राताश्री, पिताश्री, इस तरह के शब्दों का प्रयोग होने लगा।
हम्म। हम्म।
तो ये हम जब बच्चे थे तब की ये बात है। तो उस समय इन्होंने पटकथा लेखन किया, फिल्में की, और कई फिल्मों में जब उन्होंने के, के लिए उन्होंने कहानियां लिखी, उसके लिए उन्हें फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला। तो एक तो इनका ये हुआ लेखन की दुनिया में, जैसा कि मैंने बताया, उर्दू और हिंदी दोनों के लिए इन्होंने लिखा। टोपी शुक्ला और कई उपन्यास लिखे, उनमें से एक रचना इनकी टोपी शुक्ला है।
हम्म।
अब इनके, इनकी जो रचनाएं हैं, अब हम बा, हमने हम बात बताते हैं, बात करते हैं कि इनकी रचनाओं में मूलतः होता क्या है।
हम्म।
इनकी रचनाएं जो हैं वो वास्तव में भारतीय संस्कृति, परंपरा, जो हम प्राचीन, जो अब तक हमारे यहाँ परंपरा से आती रही चीजें, जो आज कुछ विकृत सी दिखती हैं, बदली हुई सी दिखती हैं, आ, उस समय भी इन्होंने जो विषय रहा, और ये लंबे समय से ये समाज के अंदर एक दबे दबे एक विषय रहा कि भारतीय संस्कृति हो कैसी, यहाँ का तहजीब क्या हो, तो उसमें इन्होंने उन तमाम बातों को लेकर के उनकी लेखन, उनका लेखन हमेशा सशक्त माध्यम बना रहा। अब यहाँ पर उन्होंने जो लिखा वो एक, जिसको हम सुनते होंगे, आप सो, सोशल साइंस के टीचर से सुनते होंगे, गंगा जमुनी तहजीब, यानी गंगा और जमुना की तहजीब, ये एक मुहावरे की तरह प्रयोग होता है, यानी जो हमारे समाज की बनावट है, जिसमें आप सुनते हैं धर्म के नाम पर जात, कई तरह की जातियां, कई तरह तरह के धर्म, तो यानी भारत जो विविधताओं भरा है, वहां किस तरीके से हम एक समरसता को बनाए रखते हैं। तो उस समरसता को लेकर इन्होंने लिखा और काफी लिखा। तो अब उदाहरण के तौर पर जैसे हमने, मैंने कहा, बताया कि महाभारत की पटकथा लिखी। अब आप सोच सकते हैं कि नाम, जैसा कि इनके नाम से पता चलता है कि ये इस्लाम को मानने वाले रहे, लेकिन इनका जो लेखन है, जो पटकथा लिखी इन्होंने, वो उसमें आप जब आप सुनेंगे महाभारत सीरियल देखेंगे, और एक प्रसिद्ध सीरियल था इनका नीम का पेड़, ये भी दो तरह, दो सीरियल इन्होंने लिखे। तो महाभारत के लिए, महाभारत में जो पटकथा जो लिखी गई उसका, उसकी जो भाषा है, कहीं से भी आपको नहीं लगेगा कि ये रिफ्लेक्शन इसमें हिंदू धर्म का नहीं है, जो इस विषय पर हमें बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन कहीं से भी नहीं लगेगा कि लिखने वाला एक इस्लाम को मानने वाला व्यक्ति है। यानी इतनी घुली मिली, घुली मिली भाषा और उसका, उनका विचार था। तो इनके बारे में हम ये मूलतः इनके बारे में हम ये जानें।
जी, बिल्कुल। तो हमने जाना राही मासूम रज़ा के बारे में, आपने विस्तार से बताया, उनका परिचय दिया।
जी।
और अब आते हैं शीर्षक के ऊपर, टोपी शुक्ला।
जी। जी।
बहुत ही दिलचस्प शीर्षक है ये, इसके बारे में भी बताइए मैम।
जी। हाँ, ये जो नाम है ये टोपी शुक्ला, वास्तव में ये जो कहानी है ये एक बच्चे की है, जिसे हम आप, आप घर में भी क, किसी बच्चे का नाम भले ही कुछ और हो, हम पुकार के लिए कुछ नाम रख देते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
ऐसे ही एक बच्चे का जिसका नाम होता है बलभद्र, लेकिन उसे घर में लोग प्यार से, प्यार से तो नहीं, आ, क्योंकि कहानी जब हम पढ़ेंगे तो उसमें उस पता चलता है कि वो अकेलापन उसके जीवन में जो है वो प्यार के न होने की वजह से, लेकिन पुकार के, पुकार के लिए उसे टोपी, टोपी नाम दिया गया।
हम्म। हम्म। जी। जी।
क्योंकि वो शुक्ला था, उनके मतलब पैतृक जो उसकी, मतलब उनके उसका जो सरनेम था वो शुक्ला था, तो बाद में एक लेखक ने उसे टोपी शुक्ला नाम दिया।
हम्म। हम्म। जी। जी मैम।
तो ये जो पाठ है ये दो बच्चों के इर्द गिर्द कहानी बुनती है, इसमें लेखक बुनते हैं, और दो लड़के हैं, दो बच्चे हैं, आ, मिलते हैं कक्षा पांचवी छठी के की उम्र के हैं, और एक का नाम होता है इफ़न और दूसरे का नाम है टोपी।
हम्म।
ये दोनों पुकार के नाम हैं दोनों के।
जी।
और ये दोनों बच्चे जो हैं आ, किस तरीके से आ, इन इनकी जो इनका जो इनकी इनकी जो दोस्ती होती है, प्रगाढ़ मैत्री जिसे हम कहेंगे, घनिष्ठ सम, दो सम, संबंध, वो किस तरीके से समाज को प्रभावित करता है, उसमें समाज दिखता है।
हम्म। जी।
आ, समाज अच्छे से अच्छे, कई बार अच्छे सम, संबंध में भी। और ज़्यादातर इस कहानी के माध्यम से लेखक ये दिखाते हैं कि समाज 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 ही नहीं, समाज के अंदर आने वाला परिवार,
हम्म।
यहाँ तक कि कक्षा अगर है, चूँकि बच्चे हैं तो ज़रूर स्कूल जाते होंगे, तो उनके विद्यालय में भी किस तरह का, किन किन स्तरों पर विभेद है। तो यह पाठ मूलतः समाज में फैले हुए विभेद को, यानी कई तरह से बटे हुए समाज को दिखाता है। अब बंटना जो है तो कई रूप में हो सकता है।
बिल्कुल मैम। हम्म।
हम ज़्यादातर सुन समझते हैं कि जाति और धर्म के नाम पर, चूँकि विविधताएँ हैं तो विविधताएँ ही वजह बनेंगी किस चीज़ की, बंटने की।
हम्म।
जब हम कहते विविधता में एकता, तो यानी विविधता है तो वहाँ डिफरेंसेस है, विविधता का मतलब डिफरेंस हुआ, उसमें हम एकता ढूंढ रहे होते हैं।
हम्म।
तो इन्हीं विविधताओं की ओर लेखक हमारा ध्यान ले जाता है। तो जैसे कि हम अगर उंगलियों पर गिने तो बातचीत में हम क्या कर, करते हैं, जैसे आपस में भी बात, अरे ये हिंदी भाषा है, अरे ये गुजराती है, अरे ये बंगाली है, इस तरह की भाषा में हम बात करते हैं। अरे इसे इन्हें समझ में आए नहीं आएगा, ये बंगाली नहीं जानता।
हम्म।
तो हम कई बार किसी को जज नहीं कर पाते, जज नहीं करते कि आ, भाव तो एक ही है। इस पाठ में इसी विषय की ओर इशारा किया जा रहा है। जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर, भाषा के नाम पर बटी हुई और आ, कम वर्ग के नाम पर, वर्ग यानी क्लास जिसको हम कहते हैं, उच्च वर्ग, मध्यम वर्ग, निम्न वर्ग, इस तरह के इन तमाम चीजों पर लिंग के आधार पर जो बटा हुआ समाज है उसकी ओर इशारा करते हैं। उसमें बच्चे भी आते हैं।
बिल्कुल मैम। जी, तो शुरुआत करते हैं, देखते हैं क्या है।
तो शुरुआत में इस कहानी में एक साथ तो दोनों बच्चे हैं।
जी। हम्म।
इसका कहानी का सारांश ये है कि दोनों बच्चे एक दूसरे दो धर्म के हैं।
हम्म।
समाज के में यहाँ तक कि उनके परिवार में भी लोग उनकी दोस्ती को पसंद नहीं करते।
जी।
लोगों को लगता है कि अरे हिंदू, ये हिंदू है और ये मुस्लिम है, ये जो बात करेंगे उसके अब बहुत ही नेचुरल है कि आप जब दो बच्चे मिलेंगे एक क्लास के अंदर यानी कक्षा के अंदर, तो एक दूसरे की भाषा और तमाम चीजें, खान पान सब कुछ सीखेंगे।
हम्म।
तो ऐसी ही घटना घटती है और इसमें ये दोनों बच्चे एक दूसरे को दूर होते हैं। दोनों के घर में एक खास तरह का अकेलापन है, क्योंकि घर की जो बनावट है वो अलग तरह की है, यानी उसमें दादी हैं और दादी एक की इफ़न की दादी बहुत अच्छी हैं, टोपी की टोपी की नज़र में बहुत ही अच्छी हैं, बहुत प्यारी हैं, क्योंकि उनकी जो बोली है वो बोली पूर्वी पूर्व पूर्वी क्षेत्र की, यानी बिहार, बनारस और ये इन इलाकों की बोली है। तो वहाँ जो पूर्वी पूर्वी बोलती हैं और इफ़न की जो दादी हैं वो लखनऊ की हैं। तो दोनों में एक खास तरह की भाषा का अंतर है, एक में लखनऊआ अंदाज है। इफ़न की दादी भी पूर्वी बोलती हैं और टोपी की दादी जो है वो आ, मतलब नफासत भरी सुभद्रा देवी जो हैं वो बहुत ही नफासत भरी हैं। तो इफ़न की दादी और इफ टोपी की माँ, ये दोनों पूर्वी क्षेत्र की हैं और इन दोनों की बोली बिल्कुल एक जैसी है। तो टोपी का का चूंकि घर में अपनी माँ के करीब है तो वो देखता है इफ़न की दादी की भाषा उसे बहुत अच्छी लगती है। जब वो घर जाता है, जबकि दादी का के बारे में बहुत कुछ नहीं जानता, यहाँ तक कि वो इफ़न का पूरा नाम भी नहीं जानता, और इफ़न के बारे में बस यही क्योंकि वो दोस्त है और वो बहुत प्यारा है, उसके साथ वो अपनी तमाम बातें, अपने तमाम भाव वो व्यक्त कर पाता है, उसके साथ खेलता है, बड़ा हो रहा है धीरे धीरे। इफ़न कलेक्टर का बेटा होता है और टोपी जो है वो डॉक्टर का बेटा है। वो डॉक्टर उस समाज में नीले तेल वाले के नाम से ये जाने जाते हैं डॉक्टर। तो दोनों अच्छे घरों से आते हैं। इफ़न के बारे में ये बता कहानी में बत, बताते हैं लेखक कि इफ़न की बहनें हैं, दो बहनें हैं इफ़न के अलावा, और टोपी के दो भाई हैं। दोनों भाई जो इफ़न के टोपी के अलावा जो दोनों भाई हैं वो अलग तरह के हैं। वो बहुत ही सभ्य, अपनी दादी से प्रभावित है, सब दादी की ही तरह बोलते हैं, जबकि टोपी अपनी माँ से प्रभावित होकर उनकी भाषा का इस्तेमाल करता है। तो भाषा पर एक जगह विभेद दिखता है और घर में सब लोग उसको, टोपी को हेय दृष्टि से, यानी बहुत ही बुरे तरीके से देखते हैं, अरे ये तो बहुत ही गंवार है, इसको ढंग से बोलना नहीं आता, ये ढंग से उठता बैठता नहीं है, ये कुछ भी करता है। इस ठीक यही चीज इफ़न को भी कई बार झेलनी पड़ती है अपने घर में। तो चूंकि वो दादी के करीब है और दादी दादी भी पूर्वी बोलती हैं और पता चलता है कि वो दादी के करीब है, दादी उसको कहानियां सुनाती हैं तरह तरह की, और वो दादी के साथ ही उठता बैठता खेलता। नेचुरल है, हम सभी घरों में दा, बच्चे दादा दादी नाना नानी के करीब होते हैं। उस समय हम क्या कर रहे होते हैं, कई बार ऐसा होता है कि घरों की जो बनावट होती है अलग-अलग तरह की होती है। लोगों की सोच होती है कि अरे दादी के साथ बैठ रहे हो उस तरह से मत बोलो, कम से कम ढंग से अंग्रेजी बोलो, इस तरह से उठो बैठो।
खास तरह का दबाव एक घर में बना होता है। जैसे कि आप घरों में देखेंगे कि मेड के बच्चों के साथ नहीं खेलना, इनके साथ नहीं उठना बैठना, ड्राइवर के से बात बात नहीं करनी। कई घरों में इस तरह का दबाव बनाया जाता है जो कि नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर हम बोली, भाषा, तमाम चीजों से अगर हम उससे जुड़ते हैं तो हम, हमारा विकास होता है, सर्वांगीण विकास होता है। हम कई चीजों को जानते हैं, हम संस्कृति को समझते हैं, अपनी भाषा को समझते हैं। तो इस पाठ को जब लेखक शुरू करता है तो बहुत ही एक सुंदर पंक्ति लेखक लिखता है जो एक आईने की तरह पूरे पाठ को व्यक्त करता है। लेखक कहता है कि उर्दू और हिंदी एक ही भाषा हिंदवी की के दो नाम हैं। हिंदवी यानी आप, आप उसको भाषा के रूप में लेते हैं। हिंदवी भाषा थी जिसके दो की दो शाखाएं निकली, एक बन गया उर्दू और एक हो गया हिंदी। ठीक इसी तरह यह समाज भारत, इसके अंदर कई जातियां हैं, कई धर्म हैं। आप इस पंक्ति को आईने की तरह इस पाठ को समझने में इस्तेमाल कर सकते हैं कि इशारा किस ओर जा रहा है। तो उर्दू किसकी भाषा है? इस्लाम को मानने वाले, और हिंदी, ज्यादातर हिंदी हम जो लोग होते हैं इस्लाम के अतिरिक्त जो लोग सुनते हैं, बोलते हैं, उस तरह से हिंदी को देख रहा है यहाँ लेखक जो कहना चाहता है। तो इस तरीके से ये पाठ आगे बढ़ता है और आगे जाकर के जो घटनाएं घटती हैं वो ये होता है कि इफ़न को, इफ़न के साथ इसकी दोस्ती होती है। एक दिन एक घटना घटती है, चूंकि ये बहुत उठता बैठता है टोपी इफ़न के घर आना जाना, उसके साथ रहना, दादी के साथ रहना, बहुत प्रभावित होता है। अचानक एक दिन वो मेज पर, खाने की मेज पर वो बैठता है अपने घर में। लेखक एक बहुत ही चुटीला चुटीली पंक्ति कहते हैं कि, कि उनके उनके घरों में भी बीसवीं सदी का प्रभाव है, यानी टेबल, मेज, कुर्सी पर लोग खाने पीने लगे हैं। तो मतलब एक खास तरह की आधुनिकता उनके घर में प्रवेश कर चुकी है, चूंकि डॉक्टर हैं तो वहां बैठे हैं, टेबल पर लोग बैठे हैं। अब टेबल पर जो लोग बैठे हैं तो स्वाभाविक है कि लोग चाहते हैं कि ए, खास तरह का एटिकेट मैनर आए, तो वो उसकी बात कर रहे हैं, खाना खा रहे हैं। अचानक अनायासी, जिसको हम अचानक भी कह रहे हैं, अनायासी उसके मुंह से, टोपी के मुंह से अपनी माँ के लिए माँ न कर, माता जी न कह करके उसने कहा अम्मी। अब पूरा का पूरा घर हिल गया इस घटना से, अम्मी शब्द सुनते ही। ये क्यों हुआ? क्योंकि सुभद्रा देवी जो उनकी दादी थी, उन्होंने रिएक्ट किया कि अरे ये तुमने क्या कहा। लेकिन सुभद्रा देवी इसमें भूल गई कि उन्होंने उस अम्मी शब्द पर जो रिएक्शन दिया वो ये कहा कि ये लफ्ज तुमने कहां से सीखा। वो ये उन्हें नहीं मालूम, दादी सुभद्रा देवी को भी नहीं मालूम कि लफ्ज शब्द जो है वो भी उर्दू का है।
वो भी कहाँ से आ रहा है? उर्दू से आ रहा है। लेकिन चूंकि संस्कृति है, बहती है, भाषा बहती है, तो हर व्यक्ति सुनता है। जरूरी नहीं हम हम दिन भर बोलते हैं, हम नहीं जानते कि कितने ऐसे शब्द हैं जो अंग्रेजी जो कक्षा में हम इस्तेमाल करते हैं कि आप छांटिए। हम एक एक्सरसाइज के रूप में लेते हैं कि कक्षा में उर्दू के शब्द छांटिए, हिंदी के शब्द छांटिए, कि हिंदी की पाठ पढ़ते समय किन किन किस किस तरह के शब्दों के मेल से हिंदी बन रही है। ये हमारा एक्सरसाइज एक हुआ करता है। तो ऐसे में वो लफ्ज शब्द का इस्तेमाल और पूरा रिएक्शन होता है, फिर वो उठकर चली जाती हैं। अब माँ डर जाती है, क्योंकि वो उनके बारे में, जो टोपी की माँ है उनके बारे में एक घर घर के लोगों की धारणा है कि गंवारन है। कारण क्योंकि वो आ, उनकी भाषा एकदम गांव की भाषा की तरह लगती है, बोली बोलती है, वो भाषा नहीं बोलती, वो बोली बोलती है, एक खास क्षेत्र की बोली बोलती हैं। तो उस पर रिएक्शन, सुभद्रा देवी नाराज होती हैं और घटना बच, टोपी से शुरू होती है, उस ल, उस अम्मी शब्द से शुरू होती है और बाद में क्लास अम्मी ने खूब, यानी टोपी की माँ ने, उन्होंने उसको राम दुलारी नाम होता है, उन्होंने खूब पीटा उसको, बहुत पीटा टोपी को। और तब तक अचानक पीटते पीटते उन्होंने अपनी भाषा में, अपनी बोली में उन्होंने बोल दिया। अब सुभद्रा देवी घर में एक खास तरह का कलह बन गया केवल एक शब्द के इस्तेमाल से। तो यहां विभेद दिखाते हैं कि भाषा के स्तर पर विभेद है। फिर जो शब्द आते हैं, जो रिएक्शन होता है, वो रिएक्शन भी इसी तरह से होता है कि आप किस तरीके से, आप इस ऐसे लोगों के साथ क्यों बैठते हैं, उठते हैं, आपको तुम उठना बैठना बंद करो, ये सारी चीजें घट रही होती हैं। वो और टोपी कहता है कि ये संभव नहीं, क्योंकि उसका उससे उस समाज में उससे प्यारा दोस्त उसके पास कोई और है नहीं। ये घटना घटती है तो दोस्ती एक खास तरह से बनी हुई है, वो बाल मन है। इसी तरह आगे जाकर के फिर वो एक खास तरह का वर्ग वर्ग विभेद भी दिखाते हैं कि इफन चला जाता है, इफन बहुत प्यार, इफन की दादी मर जाती है, टोपी कहता है कि हम दोनों बदल लें अब आपस में दादी को, तो संभव नहीं होता, ये घटना घटती है। उसके बाद आगे एक बार इफन के जाने के बाद कलेक्टर के पद पर उस शहर में दूसरे लोग आते हैं, दूसरा व्यक्ति हरिनाम सिंह आते हैं, उनके तीन बच्चे हैं जो कलेक्टर के बच्चे होने का उनके भीतर बोध होता है। तो यहाँ पर एक खास तरह का वर्ग विभेद दिखता है जिसमें टोपी जाता तो है क्योंकि वो इफन के उस बंगले में जाया करता था तो वहां वो जाता है, लेकिन वहां जो नए लोग आए हैं उनके उनमें एक क्लास का बोध होता है। और इफ टोपी की जो शैली है वो तो बिल्कुल सहज है, उसको उस पर रिएक्ट करते हैं। तो यहां पर एक चीज और दिखता है, ये वर्ग विभेद दिखता है। आगे जाकर कहानी में टोपी की का सिचुएशन ऐसा होता है कि टोपी एक खास तरीके से वो उसके बारे में ये होता है कि पढ़ नहीं पाता, बहुत तेज है, लेकिन एक कई कारणों से वो कक्षा नौ से दस में नहीं जा पाता। कक्षा नौ में दो साल उसे रुकना पड़ता है। एक बार वो बीमार हो जाता है, टाइफाइड हो जाता है, और दूसरी बार घर के तमाम पचड़ों में उसका भाई होता है मुन्नी, कभी मुन्नी बुला लेता है, मुन्नी काम सौंप देता है, कभी उसका छोटा भाई वो किसी तरह से परेशान करता है मम्मी काम के लिए। तो इस तरह की कई चीजें और एक खास तरह के का अकेलापन है उसको, उसके अंदर। तो इन तमाम चीजों के कारण वो नौवीं में फेल हो जाता है और वो रुक जाता है। अब यहाँ पर क्लास के भीतर यानी कक्षा के भीतर शिक्षक का बर्ताव, छात्रों का बर्ताव ये कैसे मायने रखता है। एक खास तरह की बुलिंग हो रही होती है क्लास के भीतर। बच्चे उसको कहते हैं कि अरे तुम भोंदू हो, तुम तो इसी क्लास में पढ़ रहे हो, अगले पिछले क्लास के बच्चों से दोस्ती करो। उसके साथ के बच्चे दसवीं में चले जाते हैं, वो नौवीं में रुका रहा, फिर आठवीं के बच्चे उसके साथ आते हैं। तो इस तरह की घटना एक घटती है और वो बहुत प्रताड़ित महसूस करता है और बहुत तकलीफ में। क्लास के भीतर सिर्फ बच्चे ही उसकी बुलिंग नहीं करते, यहां तक कि जो नहीं होना चाहिए इसकी ओर इशारा लेखक करता है कि कक्षा के भीतर शिक्षक भी उसका एक खास तरीके से आ, उसको लेकर के एक बायस रखते हैं और रिएक्ट करते हैं शिक्षक कि अरे तुम क्या बताओगे, एक ही क्लास में इतने सालों से पढ़े हुए हो। ये अच्छी बात है कि आज हम इतने संवेदनशील हो गए हैं, हमारी संवेदना थोड़ी बढ़ रही है समाज में, और शिक्षक को इस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है कि आप हर तरह के बच्चों को समावेशी शिक्षा जिसको जिसकी हम चर्चा कहते हैं, हर तरह के बच्चों के प्रति आप संवेदनशील हों। ये आज की आज के स्कूलों में ये चीजें हमें देखने को मिलती हैं। लेकिन जिस समय की ये बात कर रहे हैं उस समय ऐसा नहीं होता। क्लास में उसका बहुत ही मतलब एक खास तरीके से बायकॉट होता है, बहुत उसे प्रताड़ना प्रताड़ित किया जाता है, लोग अपमानित करते हैं। उस अपमान को तो कई कई स्तरों पर टोपी को अपमान झेलना पड़ता है। तो एक बाल मन है, तो उस बाल मनोविज्ञान को इस पाठ में उठाते हैं लेखक। और सिर्फ बाल में मनोविज्ञान ही नहीं, वो किस तरीके से लास्ट में टोपी कहता है कि नहीं मुझे किसी भी तरीके से इस बार टाइफाइड हो जाए या टाइफाइड का बाप, मुझे किसी भी तरीके से कक्षा दसवीं पास करनी है। लेकिन तब तक ये एक उसके भीतर का संघर्ष है। एक छात्र के कक्षा में कई तरह के संघर्ष झेलता है, परिवार में संघर्ष झेल रहा होता है, क्योंकि वो बीच का बच्चा है, यानी तीनों तीनों भाइयों में बीच का मंझला बच्चा है वो घर में। तो उसके कारण उसको ऊपर से भी दबाव, नीचे से भी दबाव, तो घर का दबाव, समाज का दबाव, उसके बाद कक्षा में दबाव, शिक्षकों के खास तरीके का के, का नजरिया उसके प्रति, इन तमाम चीजों को दर्शाते हुए ले उसने लास्ट में किसी तरीके से एक खास तरीके का संघर्ष करता हुआ वो बढ़ता है। तब तक दसवीं के के पाठ, दसवीं में जब वो जाता है, पिताजी चुनाव लड़ रहे होते। एक बहुत ही सुंदर पंक्ति लेखक कहते हैं कि हम, हमें उस तरह का संघर्ष ने, मुझे अंग्रेजी, हिंदी और इन तमाम चीजें, मुझे कोई चुनाव थोड़े ही लड़ना है, ये वाक्य भी लेखक कहते हैं। यानी ये जो जितने भी विभेद हैं जो समाज में दिखाए जाते हैं वो वास्तव में राजनीतिक होते हैं, नहीं तो हम ध्यान नहीं देंगे कि हमारे बगल वाला व्यक्ति कौन है। तो हमें तमाम चीजों से, दुनिया की के बांटने से अलग होकर के समाज को समझना, सम, समरसता को बनाए रखना, समानता को समझना, एक पंक्ति में इस विविधता में एकता, इसको समेटना, आ, किसी भी तरह से लोगों को समझना, क्लास के दूसरे बच्चों को अगर वो कमज़ोर है, अगर किसी तरह की परेशानी में है, तो उसको, उसको हम जानें कि आखिर ये परेशानी किस बात की है और उसकी मदद करना, जो कि आजकल स्कूलों में सिखाया जाता है। पीयर टीचिंग और ये, ये तमाम चीज़ें हम एक्सपेरिमेंट के तौर पर कर रहे होते हैं और बहुत ही सफल प्रयोग है ये कि बच्चे आपस में एक दूसरे की मदद करते हैं। पहले की तरह जैसा कि इस पाठ में है वैसा नहीं होता। और किसी तरह जब उसके पिता चुनाव लड़ते हैं तो उसमें घर में इतना शोर होता है कि उसमें जिस किसी तरह, चूंकि उसने कसम खाई थी, एक पंक्ति इस पाठ में आती है कि वो कहता है जब इफ़न चला जाता है कि सन, सन, सन 45 की बात या संतावन की बात वो करता है कि उस, उसमें वो बात कहता है, कसम जब वो खाता है इफ़न, सन 45 में कसम खाई क्योंकि उसने ये कहा कि मैं अब किसी से दोस्ती नहीं करूंगा, इस तरह से मैं, और मैं किसी से, मतलब एक खास तरीके का उसने अपने को बदलने की कोशिश की टोपी ने, लेकिन ऐसा वो एक संघर्ष के दौरान चलते हुए आगे बढ़ते हुए टोपी किसी तरह थर्ड क्लास, थर्ड डिवीज़न, आज के बच्चे नहीं जानते थर्ड डिवीज़न क्योंकि हमारा जो रिजल्ट है वो डिवीज़न के अनुसार नहीं होता, तो उस समय यानी बहुत किसी जिस किसी तरह वो पास हो जाता है कक्षा में।
जी जी।
और फिर घर में, घर में भी एक खास तरह का मजाक बना रहता है क्योंकि मुन्नी पढ़ने में बहुत, बड़ा भाई उसका तेज है, टॉप करता है वो, इंटरमीडिएट में छोटा भाई टॉप करता है, तो हमेशा वो बीच-बीच का व्यवहार उसके साथ बहुत ही मॉडरेट सिचुएशन उसका घर में रहता है। तो इस तरह से ये कहानी आगे बढ़ती है। तो मनोविज्ञान को दिखाता है, विविधताओं को दिखाता है और उस विविधता को समझते हुए हमें कैसे समाज को क्लास को किस तरीके से बच्चों को अपनी कक्षा को में एक खास तरीके का की, की के विभेद विभेद को खत्म करना चाहिए, एक खास तरह का की एकता बनाए रखनी चाहिए क्लास में, इस तरह को इन तमाम बातों की ओर इशारा करता है ये पाठ। और इस तरीके से हम देखें और इस पाठ को बहुत ही बड़े फलक पर राही मासूम रज़ा की और भी चीज़ें हैं जिनको हम पढ़ सकते हैं। इन्होंने राही मासूम रज़ा ने एक हामिद के बारे में जो हमारे ये रहते हैं छोटे आदमी की बड़ी कहानी, वीर अब्दुल हामिद, जो भारत पाक पाक युद्ध में के विजेता थे, परमवीर चक्र विजेता थे, उनके उनको लेकर के लिखा। तो आप इनके बारे में और चीजें पढ़ेंगे तो समझ सकेंगे इनको। तो
बिल्कुल। अपला मैम, आपने जो बताया कि जो टोपी शुक्ला जो शीर्षक है, जो राही मासूम रज़ा जो इनके लेखक है, उन्होंने बहुत ही खूबसूरती से इस कहानी को लिखा है, जो कि टोपी और इरफान इरफान के बीच दोस्त हैं ये, और ये टोपी के इर्द गिर्द घूमती है और जिस तरह से आपने बताया कि इस तरह से घटनाएं घटती हैं, किस तरह से इसमें भाषा शैली का प्रयोग किया गया है, बहुत ही रोचक था, बहुत ही दिलचस्प था, बहुत सारी जानकारी आपने दी और हमें उम्मीद है कि जो हमारे स्टूडेंट्स लर्नर्स हमें देख रहे होंगे, एक बार एक चैप्टर को पूरा पढ़ लेंगे तो सारी जो जानकारियाँ जी हम्म जी बहुत अच्छी तरह से आपने व्याख्या करी, आपने बहुत विस्तार से बताया, तो मैम आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद ma'am.
हम्म इफ़न जी। घूमती है। हम्म हम्म हाँ, क्योंकि कहानी है कई हिस्सों में, तीन चार हिस्सों में बटी हुई है। आ, इसमें जी।
So dear students and learners, हमें उम्मीद है कि आप इस चैप्टर को दोबारा से पढ़ेंगे और एक बार पूरा पढ़ लेंगे तो जैसा मैम ने आपको समझाया है बहुत ही क्लियर हो जाएगा आपका कॉन्सेप्ट। और आज के सत्र के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त। लेकिन स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स आप कहीं मत जाइए, अभी हम कक्षा 10 के लिए साइंस लेकर कुछ ही पलों में हाजिर होंगे। हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।